नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ hartalika teej vrat की बहुत ही सरल पूजा विधि जैसे मैं करती हूँ। मैं आज पूरी विधि आपको बताने वाली हूँ। और सबसे पहले तो हरतालिका तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएँ एडवांस में। तो हरतालिका तीज कब पड़ने वाली है ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ, इसकी पूरी पूजा विधि मैं बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो जो हरतालिका तीज का व्रत होता है वो शिव जी और पार्वती जी के लिए हम रखते हैं। शिव जी के लिए पार्वती माँ ने ये व्रत रखा था और अपनी मनोकामना पूर्ण की थी। तो हरतालिका जो व्रत है वो हमारा कब पड़ता है ये भी आज आपको बताने वाली हूँ और पूरी विधि, पूरी सामग्री मैं आज आपको बताऊंगी। तो ये video पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें। सबसे बड़ी बात होती है कि आपको ये व्रत करना है शंकर जी को प्रसन्न करने के लिए और पार्वती जी को पूरा सुहाग का सामान चढ़ाएं, खुद भी पूरा सोलह श्रृंगार करके पूजा करें। बहुत ही विशेष महत्व होता है हर एक विधि का इसमें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं hartalika teej vrat कब मनाया जाता है। तो हरतालिका तीज भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। भाद्रपद की शुक्ल तृतीया को हस्त नक्षत्र में भगवान शिव और पार्वती का पूजन करने का विशेष महत्व होता है और जो कि पड़ने वाला है नाइन्थ सितंबर को। तो इस नाइन्थ सितंबर को सारे सुहागन औरतें जरूर इस व्रत को, उपवास को करें। तो इसका जो व्रत का करने के लिए सामग्री हमें चाहिए, वैसे तो नॉर्मल जो भी सामग्री होती है वो शिव जी की जो अभिषेक के लिए सामान चाहिए होता है, श्रृंगार के लिए सामान चाहिए होता है, सुहाग का सामान होता है, बस वही पूरा सामान आपको लेना है। जैसे कि आप पंच आ, सारा पंचामृत वगैरह लेते हैं उनको अभिषेक करने के लिए, वो सब लेना है आपको। दही, दूध से, शहद, चीनी से आपको पूरी हर एक चीज़ से आपको उनका अभिषेक करना है। मौली, वस्त्र, जनेऊ, चंदन, रोली, चावल, फूल, बेलपत्र, भांग, धतूरा, जो भी आपको बहुत आसानी तरीके से मिल जाए तो आपको ज़रूर लेना है, उनको चढ़ाना है, अर्पित करना है। और अगर हो सके तो घर पर ही शिवलिंग बनाकर आप पूजा करें। और वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे जगह पर औरतें इकट्ठी होकर पूजा करती हैं। तो सबसे ज़्यादा महत्व होता है चार होम लगाने का चार समय पर। जैसे कि हम आठ बजे लगाते हैं, फिर हम बारह बजे लगाते हैं, फिर हम दो बजे लगाते हैं और फिर रात में सुबह चार बजे लगाते हैं। फिर सुबह की आरती हम करते हैं और कुछ फल खाकर, ककड़ी या नारियल खाकर हम अपना उपवास तोड़ते हैं। तो अगर आप ऐसे ही व्रत करेंगे, सारे फूल, सारा बेलपत्री, शमी सब चढ़ा के भगवान को प्रसन्न करें, माँ पार्वती की बहुत अच्छी तरीके से पूजा करें, सारा सुहाग का सामान चढ़ाएं, चुनरी, साड़ी, बिछिया, पायल, जो भी आपकी श्रद्धा हो वो आप चढ़ा सकते हैं। अच्छी तरीके से घर पर ही आप, आप कर सकते हैं अगर आप कहीं बाहर नहीं जाना चाहते हैं या फिर आपके पास ऐसी सुविधा नहीं है। जैसे कि मैं अभी कुछ साल से घर पर ही पूजा कर रही हूँ क्योंकि मैं अपने ससुराल नहीं जा पा रही, काफ़ी दूर है, वहाँ पर जाना मुश्किल हो जाता है। तो मैं अपने घर पर ही देखिए ऐसे शिवलिंग बना लेती हूँ।
और शिवलिंग की बहुत अच्छी तरीके से अभिषेक करके, पूजा करके आप ऐसे कर सकते हैं। सारा सामान अर्पित करके उनको आपको ये व्रत रखना होता है। आपको ये व्रत एक दिन पहले से शुरू कर देना होता है। रात को 12 बजे आप अच्छे तरीके से आप नीम की या किसी चीज़ की दातुन कर सकते हैं या ब्रश ही कर सकते हैं और फिर उसके बाद आपको कुछ भी नहीं खाना है। आप सिंपल आप कोई फल खाकर आप सो जाइए और फिर आपका ये निर्जला व्रत शुरू हो जाता है। दिन भर आपका रहेगा, नौ तारीख को आपका दिन भर व्रत रहेगा। फिर शाम के टाइम नहाएंगे, फिर से नहाएंगे आप, फिर से अच्छी तरीके से नहा धोकर अच्छे साफ वस्त्र पहने। एक बात का ध्यान रहे, आठ बजे होम लगाने के बाद अगर आप चाहें, अगर आप पहली बार व्रत रख रहे हैं तो आप गऊ बन के मतलब मुंह से ही पानी आप किसी बेले में पी सकते हैं अगर आप चाहें, क्योंकि अगर एक बार आप शुरुआत में पी लेते हैं थोड़ा सा पानी फर्स्ट होम के बाद तो आप वो हर बार पी सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होती है। क्योंकि आजकल की लड़कियां नहीं रख पाती हैं या फिर जब शादी के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम बहुत ध्यान से नहीं रख पाते, तो अगर आप चाहें तो ऐसे आप थोड़ा सा पानी पी सकते हैं। और ये जो व्रत है ये बहुत श्रद्धा से, बहुत भक्ति से किया जाता है। पूरा फुलैरा बांध के, ये देखिए मैंने फुलैरा लगाया हुआ है, पटा बिछाएं, चौक बिछाएं, पटा बिछाएं, भगवान को हर एक चीज़ अर्पित करें, अभिषेक करें, चुनरी चढ़ाएं और चार होम जरूर चढ़ाएं। चारों बार आपको आरती भी करना है बहुत ही अच्छी तरीके से और आपको सारे फूल फल चढ़ाना है। ककड़ी का विशेष ध्यान रखें, ककड़ी जरूर रखें, खीरे को, नारियल को, सारा सुहाग का सामान रखें, चार होम जरूर लगाएं। और आप ये सुबह आप रात्रि जागरण जरूरी करना है, बहुत ज़्यादा विशेष महत्व होता है रात्रि जागरण का। मैं अकेली रहती हूँ फिर भी मैं रात्रि जागरण पूरा करती हूँ। फिर सुबह होम कर कर, आरती कर कर और फिर से आप नहाकर फिर से भगवान का सुहाग लें, पार्वती मैया का सुहाग लें और कुछ फल खाकर अपना व्रत को आप खोल सकते हैं। और ये व्रत बहुत श्रद्धा से किया जाता है। आप मन में अगर आप ठान लेंगे हाँ मुझे करना है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि ये थर्टी सिक्स आवर से ज़्यादा का व्रत हो जाता है। बहुत अच्छा लगता है, बहुत मन को तसल्ली मिलती है, खुशी मिलती है। सारे सुहागन औरतों को ज़रूर करना चाहिए। हमारा भारतीय पर्व में बहुत ज़्यादा इसका महत्व होता है hartalika teej vrat का, तो इसको ज़रूर करें। और अगर कोई भी क्वेरी हो आपकी, कोई भी आपको कुछ क्वेश्चन पूछना हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, अगर कुछ भी आपको पूछना हो तो। वैसे तो ये निर्जला व्रत रखा जाता है, कुछ भी खाया पिया नहीं जाता है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप थोड़ा सा फल ले सकते हैं भगवान से विनती कर कर कि मुझे भूल चूक मेरी माफ़ करें। अगर आप पे नहीं सद रहा है तो आप थोड़ा सा फल ले सकते हैं। बस एक बार ध्यान रखें, अगर आपको नेक्स्ट टाइम से नहीं रखा जा रहा है, अगर आपके पाँच हो गए हैं, दस हो गए हैं, तो आप थोड़ा सा भगवान के सामने किसी पंडित को बुलाकर उद्यापन कर दीजिए। ये व्रत कभी भी छोड़ा नहीं जाता है, लेकिन अगर आप बस उद्यापन कर देंगे तो आप फल खाकर व्रत को रख सकते हैं।
आप कोई भी फलहार बनाकर खा सकते हैं, लेकिन ये व्रत कभी भी छोड़ा नहीं जाता। अगर आपने एक बार उठा लिया है तो उसको आपको ज़िंदगी भर करना है, ये बहुत ज़रूरी बात है। लेकिन अगर आप पे नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा उद्यापन करके नेक्स्ट बार से आप अच्छे तरीके से फल खाकर भी व्रत रख सकते हैं। बस आपके मन में श्रद्धा होनी चाहिए। भगवान कभी नहीं कहते हैं कि भूखे प्यासे रह के हमारी पूजा करो, लेकिन अगर हाँ, अगर आप पे नहीं हो रहा है तो आप फल खा सकते हैं। और ये जो व्रत है बहुत ही श्रद्धा से करिए, बहुत तसल्ली मिलती है, बहुत बहुत अच्छे तरीके से आप सज धज के इसको करिए। अपने पति के ज़रूर पैर छुइए, उसमें भी बहुत बड़ा पुण्य मिलता है। और आप ये बहुत अच्छे तरीके से व्रत कर सकते हैं और मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। अब मैं आपको दर्शन कराती हूँ महाकाल भगवान के, जो कि कालों के काल महाकाल हैं, भोले बाबा हैं हमारे, तो उज्जैन के सरकार हैं ये, तो आप दर्शन कर सकते हैं इनके। तो मैं उज्जैन निवासी ही हूँ, तो महाकाल की कृपा सभी पे बनी रहे, मैं यही विनती करती हूँ। और आपको सभी लोगों को फिर से हरतालिका व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और फिर भी कोई अगर क्वेश्चन हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी ये व्रत बहुत अच्छे तरीके से कर सकें, कोई भी परेशानी ना आए। तो अब मैं अपने वीडियो को समाप्त करती हूँ। Thank you.